नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका जीकेवाई सुरेंदर नुवाल चैनल में आज हम फड़ेंगे 1877 की करांती से सम्मदित मत्तवपून परसंद तो आईए चलते हैं पहले परसंद की ओर पहला परसंद है राजस्तान में 1877 की करांती कहां से प्रारम हुई निम्मच नसीराबाद देवली खेरवड़ा राजस्तान में 1877 की करांती कहां से प्रारम हुई थी नसीराबाद से चलते हैं दूसरे परसंद की ओर 1877 की करांती के समय राजस्तान में कुल कितनी शेनिक छाउनिया थी 4, 5, 6, 7 1877 की करांती के समय राजस्तान में 6 शेनिक छाउनिया थी एन्फिल्ड राइफल का सबसे पहले विरोध किस चाउनि में किया गया था एन्फिल्ड राइफल का सबसे पहले विरोध किस चाउनि में किया गया था बेरकपुर चाउनि, बुरहान पुर चाउनि, नशीराबाद चाउनि, खेरवाड़ा चाउनि तो इसका विरोज सबसे पहले किया गया था बेरकपुर चाहुनी चोत्ता परसन है लाड डलहोजी की गोध निशेद या राजी हड़प नीती के तहत सर्व परतम अंग्रेजोनिक किसको हड़पाता बेरकपुर सतारा कानपुर मेसूर तो यह थड़पाता सतारा को अठारा सो सताउन की करांती का परतीक चिन क्या था कमल का फूल और चपाती कमल का फूल और जलेबी वंदे मातरम या इनमेशे कोई नहीं तो अठारा सो सताउन की करांती का परतीक चिन था कमल का फूल और चपाती करांती के समय भारत का गवणर जन्रल कों था क्रांती के समय अंग्रेज़ों का गरिश्म कालिन मुख्याले था माउटाबू, अजमेर, जयपूर, उद्यपूर क्रांति के दो विजे इस्तंब कहां इस्तित है पाली, कोटा, अजमेर, उदेपुर तो ये दो विजे इस्तंब थे आहुआ पाली में आहुआ आहुआ राजस्तान की कौन सी दो स्चावनियों में क्रांति नहीं हुई थी ब्यावर और खेरवडा, नशीराबाद और ब्यावर, ब्यावर और निम्मच, देवली और ब्यावर तो दो से निक्चावनिया थी जिन में क्रांति नहीं हुई थी वो थी ब्यावर और खेरवड़ा, ब्यावर जमेर और खेरवड़ा उद्यपूर अंगरेजों के साथ सहाएक संदी करने वाली राजस्तान की पर्थम रियासत कोन शी थी? अलवर, भरदपूर, उद्यपूर, कोटा तो सहायक संदी सबसे पहले की थी भरतपुर रियासत ने विश्त्रित सहायक संदी करने वाली पर्थम रियासत कौन शी थी भरतपुर, अलवर, स्वाईमादुपूर, जोदपूर तो विश्त्रित सहायक संदी करने वाली पर्थम रियासत थी अलवर रियासत अलवर राजस्तान की सबसे बड़ी और सबसे सक्तिसाली चाओनी थी निम्मत चाओनी, नशिराबाद चाओनी, खेरवडा चाओनी या एरिनपुरा चाओनी तो सबसे सक्तिसाली से निक्षाओनी थी नशिराबाद चाओनी अजमेर वाली नशीराबाद चाउनी की इस्तापना कब हुई थी 1832, 1834, 1809, 1818 तो नशीराबाद चाउनी की इस्तापना 1818 में हुई थी राजस्तान की एक मात्र चाउनी जो राजस्तान से बहार थी एक मात्र चाउनी जो राजस्तान से बहार थी निम्मच कोटटा खेरवाडा ब्यावर निम्मच चावनी थी जो बहार थी मद्य प्रदेश में थी MP में राजस्तान का फर्थम साशक जिसने सरो फर्थम अंग्रेजों का साथ दिया था सरदार सिंग, सवरूप सिंग, मदन सिंग, राम सिंग तो ये था सवरूप सिंग उद्यपूर का बीकानेर का एक मात्र सासक जिसने अंग्रेजों की सायता के लिए अपनी सेना रियासत से बाहर ले गया बीकानेर का एक मात्र सासक जिसने अंग्रेजों की सायता के लिए अपनी सेना रियासत से बाहर ले गया सरदार सिंग, सवरूप सिंग, मान सिंग, मदन सिंग तो ये था भी कानिर का सरदार सिंग राजस्त एक मात्र सासक जिसने 1877 की क्रांती में अंग्रेजों का सहियोग नहीं दिया एक मात्र सासक जिसने 1877 की क्रांती में अंग्रेजों का सहियोग नहीं दिया राम सिंग, जगत सिंग, सवरूप सिंग, सरदार सिंग राम सिंग, जगत सिंग, सरदार सिंग, सवरूप सिंग तो ये था राम सिंग राम सिंग 1877 की करांती के समय जैपुर का पोलिटिकल एजेंट कौन था? मेजर इड़न, मेक मोशन, मोरिशन, बर्टन तो 1877 की क्रांती के समय जैपुर का पोलिटिकल एजेंट था मेजर इड़न एसी कौन सी रियासत थी जिसके राजा और जनता दोनों ने अंग्रेजों का सहियो किया था राजस्तान की एसी कौन सी रियासत थी जिसके राजा और जनता दोनों ने अंग्रेजों का सही हो किया था कोटा अजमेर जैपुर मेवाड तो वो थी जैपुर रियासत 1877 की क्रांती का समाधी स्थल है 1877 की क्रांती का समाधी स्थल है कोटा शिकर मारवाड मेवाड तो ये थी सिकर दिल्ली चलो मारो फिरंगी नारा किस चाओनी में दिया गया था दिल्ली चलो मारो फिरंगी नारा किस चाओनी में दिया गया था देवली चाओनी, एरिनपुरा चाओनी, अहुआ चाओनी, कोटा चाओनी, तो ये थी एरिनपुरा चाओनी एरिनपुरा चाओनी में करांति कब हुई थी? 7 जून 1857, 21 अगस्त 1857, 28 मई 1857, 31 मई 1857 तो एरिनपुरा में हुई थी? 21 अगस्त 1857 1857 पुर्वया राजबुत किस्त चाओनी से सम्मंदित थे? देवली चाओनी, एरिनपुरा चाओनी, कोटा चाओनी, ब्यावर चाओनी तो पुर्वया राजबुत थे एरिनपुरा चाओनी से सम्मंदित तिरलोक्चंद और मोती राम का संबन्द किस से निक चाओनी शे था ब्यावर चाओनी, एरिन पुरा चाओनी, निम्मच चाओनी, खेर वाडा चाओनी तो तिरलोक्चंद और मोती राम का संबन्द ता एरिन पुरा चाओनी शे 1877 की कुल देवी थी सुगाली माता, जीन माता, करनी माता, आई माता तो 1857 की कुल देवी थी सुगाली माता सब 20 वाक्योशन है बिठोडा का युद गब लड़ा गया 8 सितुमबर 1857 18 सितुमबर 1857 5 अपरेल 1857 5 नॉमबर 1857 तो बिठोडा का युद लड़ा गया था 8 सितुमबर 1857 सूर्यमल मिश्रण ने किस युद को गोरो और कालो का युद कहा है बिठोडा का युद, चेलावास का युद, गिरिसुमेल का युद, यहल दिगाटिका युद तो ये कहा है चेलावास के युद को अंग्रेजों ने कुसाल सिंग की जाँच के लिए कौन सा आयोग गठित किया था? अंग्रेजों ने कुसाल सिंग की जाँच के लिए कौन सा आयोग गठित किया? सवरूप सिंग आयोग, टेलर आयोग, केशवनन्द आयोग, मुहमद अलिय आयोग तो ये था टेलर आयोग 29 वा क्योशन है कोटा में क्रांती किस तारिक को हुई थी 15 अक्टुमबर 1857, 11 जुलाई 1857, 12 अक्टुमबर 1857 या 31 मही 1857 तो कोटा में क्रांती हुई थी 15 अक्टुमबर 1857 सबसे व्यापक, सबसे सून्योजित और सबसे सूनिशित क्रांती कहा हुई थी कोटा, मेवाड, ब्यावर या नशिराबाद कोट्टा, मेवाड, ब्यावर, नशिराबाद तो यह हुई थी कोट्टा में तात्या टोपे का वास्तिक नाम था तात्या टोपे का वास्तिक नाम था राम चंदर पांडूरंग, दून दूपंत, नाना सहाब या नरेंदर दत तो तात्या टोपे का वास्तिक नाम था राम चंदर पांडूरंग तात्या टोपे किस रियासत को छोड़ कर अन्य सभी रियास्तों में घूमा था तात्या टोपे किस रियासत को छोड़ कर अन्य सभी रियास्तों में घूमा था बिकानेर, जेसलमेर, कोटा, बांसवाड़ा जालावाड के किस सासक को बंदी बनाकर कुछ समय तक ता त्या टोपे ने सासन किया था पर्तवी सिंग, बिशन सिंग, सामन सिंग या हरिंदर सिंग तो ये था पर्तवी सिंग दोस्तों अगर आपको मेरा बतायवा अच्छा लगता है तो प्लीज आप ज़्यादा से ज़्यादा सस्क्राइब और शेयर कीजिए अगले पर्शन की ओर चलते है बिकानेर के किस सासक ने ताट्या टोपे को दस गुड सवारों की मदद की थी गंगा सिंग, डोंगर सिंग, सरदार सिंग, सारदुल सिंग ताट्या टोपे की छत्री किस जिले में इस्तित है जयपूर, सिक्कर, बांसवडा, भीलवडा तो ताट्या टोपे की छत्री है शिक्कर में राजस्तान का सबसे कम उमर का सहिद कौन था ताट्या टोपे, ताराचंद पटेल, हें मुकालानी या बक्तावर सिंग तो ये था सबसे कम उमर का सहिद हें मुकालानी 1877 की क्रांट, तीकी समापती राजस्तान में कहां से हुई थी 1857 की क्रांती की समापती राजस्तान में कहां से हुई थी कोटा, सिक्कर, जैपूर, उधेपूर कोटा, सिक्कर, जैपूर, उधेपूर तो यह हुई थी सिक्कर से कोटा में क्रांती का नेत्तर तो किया था कोटा में क्रांती का नेत्तर तो किस ने किया मंगल पांडे, शिव सिंग, शिवनात, जैदयल और मेराब खान तो ये किया था कोटामी करांति का नेतर तो जैदयल और मेराब खान बिठोडा का युद कहां लड़ा गया था शिरोई, टॉउप, अजमेर, पाली तो ये लड़ा गया था आहुआ पाली में तात्या टोपे को फांसी किस ने सुनाई थी तात्या टोपे को फांसी किस ने सुनाई थी न्याएदिस बाग ने न्याएदिस बरोनी न्याएदिस बरोनी न्याएदिस हेमरावत ने तो तात्या टोपे को फांसी सुनाई थी 29 बागने 1877 की क्रांती के परती दो विजे इस्तंभ कहां इस्तित है टॉंक, कोटा, पाली, जोधपुर 1877 की क्रांती के दो विजे इस्तंभ पाली में इस्तित है ताट्याट्योपे का सरवादिक हस्त सेप माना जाता है कोट्टा में, टॉंक में, जोदपूर में, अजमेर में ताट्या टॉपे का सरवादि खस्त सेप माना जाता है टॉंक में इतियास में ताट्या टॉपे को फांसी देना बिट्रिश सरकार का अफराद समझा जाएगा और आने वाली पीडी पूछेगी कि इस सजा के लिए किस निश्वी करती दी ये कथन था केप्टन सावर्ष का, गोपिनाथ सरमा का, जैम स्टोड का, कुसल राज सिंदी का तो ये कथन था केप्टन सावर्ष का आयो अंगरेज मुलक के उपर किसकी रचना है बाकी दास, करण मीना, जश्वन्त सिंग, लक्समन सिंग आयो अंगरेज मुलक रचना है बाकी दास की बाकी दास की अठारा सो सत्तावन की करांती में कहा के करांती कारियों ने मेक मोशन का सिर काट कर वहां के कीले पर लटका दिया था अठारा सो सत्तावन की करांती में कहा के करांती कारियों ने मेक मोशन का सिर काट कर वहां के कीले पर लटका दिया था कोटा, आहुआ, बुन्दी, जवेपुर तो ये आहुआ के कीले पर लटका दिया गया था आहुआ, पाली वाले की 1877 की क्रांती के समय राजस्तान का AGG कौन था Agent to Governor General George Patrick Lawrence, Major Burton, Make Motion, James Toad 1877 की क्रांती के समय राजस्तान की AGG George Patrick Lawrence थे राजस्तान का दूसरा इस्तान जहां क्रांती की सरुबात हुई थी नशीराबाद, निम्मच, ब्यावर, एरिनपुरा राजस्तान का दूसरा इस्तान जहां क्रांती की सरुबात हुई थी नशीराबाद, निम्मच, ब्यावर, एरिनपुरा तो ये था निम्मच जोदपुर के किस महाराजा ने अंग्रेजों का साथ देते विए विद्रोईयों से युद्ध किया था जोदपुर के किस महाराजा ने अंग्रेजों का साथ देते विद्रोईयों से युद्ध किया था महाराजा मान सिंग, महाराजा भीम सिंग, महाराजा तक्त सिंग, महाराजा बनने सिंग तो ये थे महाराजा तक्त सिंग 1877 के सवतंतरता संगराम में कोटा के महाराव की साहता के लिए किस राज्यने से निक साहता बेजी थी करोली, जालावाड, कोटा, बुंदी तो यह थी करो लिए के नेतरतों में ओके दोस्तों एक परसन आपको पूंचता हूं राजस्तान का मंगल पांडे किसे कहा जाता है ये परसन आप कमेंट में इसका उत्तर दीजिए धन्यवाद